कब है अनंत चतुर्दशी, जानिए इस वीडियो के माध्यम से तिथि और गणपति विसर्जन का मुहूर्त। नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर श्रीपति त्रिपाठी। अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान श्री गणेश जी की पूजा के लिए 12 घंटे से अधिक का शुभ समय है। अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान गणेश जी की पूजा के लिए 12 घंटे से अधिक का शुभ समय है। गणेश चतुर्थी का प्रारंभ 31 अगस्त से शुरू हो गया है। अब गणपति बप्पा को अनंत चतुर्दशी के दिन विदा किया जाएगा। इस साल अनंत चतुर्दशी कब है और पूजा मुहूर्त क्या है, आइए आपको बताते हैं विस्तृत रूप से। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को जो है चतुर्दशी तिथि को अनंत चतुर्दशी मनाई जाती है। इस दिन व्रत रखते हैं और गणेश जी की विधिवत जो है वह पूजा पाठ करते हैं। फिर शुभ समय में गणपति बप्पा को विदा करते हैं, फिर पूजा करते हैं। गणेश चतुर्थी का प्रारंभ 31 अगस्त से हो गया है। पहले दिन लोगों ने शुभ मुहूर्त में गणपति बप्पा को अपने घरों में स्थापित किया। अब 10 दिनों तक विधि विधान से उनकी पूजा अर्चना इस तरह मान की जा रही है। फिर अनंत चतुर्दशी के दिन उनको विदा किया जाएगा। भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को अनंत चतुर्दशी मनाई जाएगी। इस दिन आप खासकर व्रत रखा जाता है और गणेश जी की पूजा विधिवत की जाती है। फिर शुभ समय में गणपति जी को इस मनोकामना के साथ विदा करते हैं कि आप अगले बरस जो है फिर हमारे घर पधारिए और हमारे जीवन में सुख और शांति लाइए। आपको बता दें कि अनंत चतुर्दशी कब है और पूजा मुहूर्त क्या है, इससे भी संबंधित आपको बता दें कि अनंत चतुर्दशी तिथि जो है वह 2022 में हिंदू कैलेंडर के अनुसार भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि मतलब 8 सितंबर दिन गुरुवार को सात बजकर उनचास मिनट पर इस शुभ मुहूर्त में लग रही है और यह तिथि अगले दिन 9 सितंबर शुक्रवार को सायंकालीन पाँच बजकर चालीस मिनट तक मान्य है। उदया तिथि के आधार पर इस वर्ष अनंत चतुर्दशी 9 सितंबर को मनाई जाएगी। आपको बता दें कि यह भी जो है काफ़ी पवित्रता और शुद्धता के साथ मनाया जाएगा। अनंत चतुर्दशी के दिन भगवान गणेश जी की पूजा के लिए जो है पूरा समय इस दिन है। आप विधिवत इनकी पूजा कर सकते हैं। इस दिन गणपति की पूजा का मुहूर्त जो है सुबह छः बजकर तीन मिनट से लेकर शाम छः बजकर सात मिनट तक है। इस दरमियान गणेश जी की आप विधिवत पूजा अर्चना अभ्यर्चना कर सकते हैं। अनंत चतुर्दशी के दिन रवि योग और सुकर्मा योग बने हुए हैं। आज व्रत की पूर्णिमा तथा अनंत चतुर्दशी का आज व्रत होगा। लेख आपको बता दें, मतलब जो लोग पूर्णिमा करते हैं वह लोग आज ही पूर्णिमा करेंगे। इसमें नमक रहित व्रत किया जाता है। इस दिन पूर्णिमा तिथि शाम में पाँच बजकर चालीस मिनट से लग रही है। अनंत चतुर्दशी के दिन गणपति विसर्जन के साथ गणेशोत्सव का समापन हो जाता है। इस दिन लोग अपने घरों में रखे गए गणेश जी की मूर्तियों को जल में विसर्जित कर देते हैं और इनका विसर्जन इसीलिए भी किया जाता है कि ताकि अगले बरस जो है, आने वाला जो वर्ष है, उनका आगमन किया जा सके। आज ही गणपति विसर्जन भी होगा, मतलब अनंत चतुर्दशी के दिन ही यह विसर्जन भी होगा। अनंत चतुर्दशी के अवसर पर भगवान गणेश जी के अलावा अनंत भगवान मतलब साक्षात भगवान विष्णु के अनंत स्वरूप की भी पूजा की जाती है। इस दिन लोग पूजा के बाद अपनी कलाई में रक्षा सूत्र या लाल धागा बांधते हैं और भगवान विष्णु से भी बेहतरी की कामना करते हैं। अभी तक आपने यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। तब तक के लिए नमस्कार।